फ्रेंड, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं, देखो जो नई श्रृंखला स्टार्ट हो रही है, ट्राई सीरीज खेला जाएगा, Namibia T twenty I tri series इसका नाम है, जो कि मुकाबला आप लोगों को खेला जाएगा Namibia versus United Arab Emirates के बीच में है। यह मुकाबला 29 सितंबर को पाँच बज के तीस मिनट पे आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ दिख जाएगा। अब देखो, मैंने पहले भी आप लोगों से कई बार ये चीज़ें कही हैं कि ये सब जो मैचेस होते हैं ना, इन्वेस्टमेंट पर्पस से बहुत अच्छे मैचेस होते हैं अगर आपके पास प्रॉपर नॉलेज है तो, ठीक है, क्योंकि इन सब मैचों की जो नॉलेज होती है बहुत कम लोगों के पास होती है। अगर आप ऐसे में मेरी वीडियो देख रहे हो तो मेरा काम है आप लोगों को सही नॉलेज देना, सही जानकारी देना, ताकि अगर आप भी इस मैच में इन्वेस्ट करना चाहते हो और अच्छा विनिंग करना चाहते हो तो वीडियो आप ही के लिए ये बन रही है। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। कौन से खिलाड़ी आपको टीम में ट्राई करना है, किसको ड्रॉप करना है, ए टू जेड सीवीसी किसको करना है, सब कुछ आपको मालूम चलने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैच की बात करते हैं तो जैसे मैंने बताया कि 29 अगस्त को पाँच बज के तीस मिनट पर यह मुकाबला आप लोगों को वैंड्रस क्रिकेट और ग्राउंड जो कि विंडरोक में है, टी ट्वेंटी आई फॉर्मेट में होता हुआ दिख जाएगा। देखो सबसे पहले पिच रिपोर्ट की अगर बात की जाए तो यहाँ पे 31 टोटल मैचेस खेले गए हैं, जहाँ पे फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने 11 चेजिंग करते हुए टीम ने 19 मैच को विन किया है। एक मुकाबला या तो नो रिजल्ट रहा है या फिर टाई रहा है, ठीक है। एवरेज स्कोर पे एक बार ध्यान देना, 130 140 यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती नहीं है, मतलब ये है कि बॉलर्स आप लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ का ध्यान देना जो कि मेरी प्रिडिक्शन है, 80% मुझको लगता है कि ये जो मुकाबला है नामीबिया की टीम विन करनी चाहिए। 20% आप लोग मान के चल सकते हो कि यूएई की टीम मैच को विन कर सकती है। ऑन पेपर अगर बात किया जाए तो नामीबिया की टीम ज़्यादा मजबूत है इन कंपेयर ऑफ यूएई, ठीक है। अगर नामीबिया की टीम फर्स्ट इनिंग में बैट करती है और अगर उनके बैटर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो ये स्कोरिंग आप लोगों को 160 प्लस भी होती हुई दिख सकती है। अब देखो अगर हेड टू हेड की बात की जाए, पिछले पाँच सालों में ज़्यादा मैचेस तो खैर नहीं खेले गए हैं, दो मैचेस खेले गए हैं जहां पे दोनों टीमों ने एक एक मैच को विन किया। लेकिन मेरा मानना यह है कि आज का मैच जो लगता है मुझे नामीबिया की टीम विन करती हुई दिख सकती है। देखो वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं आज हम लोगों ने कौन सा मैच कवर किया है, जर्सी और पपुआ न्यू गिनिया। भाई पॉइंट देखना, छह सौ छिहत्तर पॉइंट है, अल्ट्रा क्लीन स्वीप हम लोगों ने ये मैच किया। भाई ग्यारह परसेंट लोग जॉस लेवर्सन को टीम में लेके आ रहे थे, अपनी टीम में थे, बहुत अच्छी इन्होंने विनिंग करवाई। आपको भी अगर इसी प्रकार की टीम चाहिए, विनिंग टीम चाहिए, अगर आप टीम बनाना नहीं जानते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से क्रिक टू फाइव एट जीरो अगर आप चाहो तो लिख करके सर्च करके आ सकते हो। पहले ट्राई करना मेरे भाई, लिंक से आना, ठीक है। चलो वीडियो को अगेन हम लोग यहाँ से कंटिन्यू करते हैं, आप लोगों का टेंशन चाहिए वीडियो में मुझे। अब देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को बताता चलूँ, अभी दोनों टीम ना ओडीआई वर्ल्ड कप के जो क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे हम लोगों ने कवर किए थे, और लेटेस्ट ये जो दोनों टीम है अपने में ही खेल के आ रही है, मतलब ओडीआई फॉर्मेट में जो लेटेस्ट स्कोरिंग आपको दिखेगी ना वो दोनों टीम अपने में ही खेल के आ रही है, इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है। माइकल वन लिंगन की बात करते हैं तो ऑन गोइंग का मतलब कि ये सीरीज़ और ये सीरीज़ का पहला मुकाबला है तो आप लोगों को ऑन गोइंग का तो कोई डेटा दिखेगा नहीं। अब रिसेंट फॉर्म पे अगर नज़र डाला जाए माइकल वन लिंगन की तो भाई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, 67, 67, 107, तो इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। हेड टू हेड में अगर ये यूएई के अगेंस्ट जब खेलते हैं तो देखिएगा एक ही मैच खेले हैं तो एक मैच के बेस पे जज हम लोग नहीं कर सकते हैं। वेन्यू पे 29 की औसत है, 208 रन है फर्स्ट बैट करते हुए, नहीं पहले टी ट्वेंटी का डेटा देख लो, ओवरऑल 19 की औसत है, फर्स्ट बैट करते हुए 19 की औसत है, चेजिंग करते हुए भी उन्नीस की ही औसत है, लेकिन रिसेंट फॉर्म इनका बहुत अच्छा है। तो देखो सीवीसी करना ना करना वो बात की बात है, लेकिन इनको टीम में ज़रूर लेके चलना है। और मैं ध्यान आप लोगों को अगेन बोलना चाह रहा हूँ कि ये जो लेटेस्ट मैच है ना, जो 67 है, ये अगेंस्ट यूएई इन्होंने किया है, जो कि ओडीआई फॉर्मेट में किए हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जेपे कोटेज का फॉर्म देखिएगा 40 और चौंसठ, बाकी फ्लॉप पारियां हैं, हेड टू हेड में कभी ये खेले नहीं है। वेन्यू पे इनका 14 की औसत है और टी ट्वेंटी में ओवरऑल इक्कीस की औसत है, फर्स्ट बैट करते हुए 25 की औसत है, चेजिंग करते हुए 15 की औसत है, तो फर्स्ट बैट में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जैन ग्रीन की बात करते हैं तो उतना कोई खासा परफॉर्मेंस नहीं है, स्टार्ट मिला है लेकिन ओडीआई खेल के आ रहे हैं रिसेंटली, और जो 21 not out है ना ये अगेंस्ट यूएई का ही इनका परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में दो मैच खेले हैं, मात्र तीन रन है, एक की औसत है, तो दो तीन मैच के बेस पे तो हम लोग वैसे भी जज नहीं करेंगे किसी खिलाड़ी को। वेन्यू पे 18 की औसत है, ओवरऑल टी ट्वेंटी में 13 की औसत है, फर्स्ट बैट करते हुए 11 की औसत है, चेजिंग करते हुए भी ज़्यादा कोई इन्होंने काम किया नहीं है, तो उतना कोई इंपॉर्टेंट खिलाड़ी लग नहीं रहे हैं। बाकी ग्राड इरास्मस ये बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, इनफैक्ट सीवीसी वाले खिलाड़ी हैं, जो लेटेस्ट उनसठ रन एक विकेट इन्होंने किया है, ये अगेंस्ट यूएई के ही है, जो कि इन्होंने ओडीआई फॉर्मेट में किया। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, जो एकदम मतलब लेटेस्ट वाला जो पारी है ना, जो नामीबिया के प्लेयर्स ने खेले हैं वो अगेंस्ट यूएई खेले हैं, और जो यूएई के प्लेयर्स खेले हैं वो अगेंस्ट नामीबिया खेले हैं, जो कि ओडीआई फॉर्मेट अभी दो दिन पहले खेला गया था। हेड टू हेड में दो मैच में 43 रन 21 की औसत है, वेन्यू पे देखिएगा उनचास की औसत है, तो वेन्यू पे इनका डेटा अच्छा है। और हेड टू हेड में ज़्यादा मैचेस हुए ही नहीं है दोनों टीमों के बीच में, लेकिन रिसेंट फॉर्म से काफ़ी कुछ पता हम लोगों को चल जाएगा। और वैसे भी देखो अपना भाई काम है सालों साल क्रिकेट कवर करना, तो वैसे भी प्रॉपर नॉलेज रहती है सारे खिलाड़ियों के बारे में, तो अगर आप मेरी बातों को ही ध्यान से सुनोगे तो मैं आपको इंपॉर्टेंट खिलाड़ी तो वैसे भी बता दूंगा। बाकी वेन्यू पे देखो बॉलिंग से है, सात पारी में ग्यारह विकेट है, और टी ट्वेंटी में ओवरऑल देखिएगा बत्तीस की औसत है, चालीस पारी में सैंतालीस विकेट है, फर्स्ट बैट करते हुए उनतीस की औसत है, बीस पारी में इक्कीस विकेट है, चेजिंग करते हुए सैंतीस की औसत है, वहीं बीस पारी में छब्बीस विकेट इनके नाम है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, चाहे किसी भी सिचुएशन में ये खेलें, सीवीसी के प्रबल दावेदार रहने वाले हैं। डेलान लेचर की बात करते हैं तो वो लेटेस्ट इन्होंने बत्तीस रन एक विकेट, और जो लेटेस्ट पारी खेले तो वहाँ पे इनकी बैटिंग आई नहीं थी। हेड टू हेड वेन्यू वगैरह का कोई डेटा मिलेगा नहीं, बॉलिंग बहुत ज़्यादा करते नहीं है, ओवरऑल भी कोई बहुत इंप्रेसिव इनका डेटा देखने को मिल नहीं रहा है, आपके सामने रिकॉर्ड है। जोनाथन स्मिथ जो लेटेस्ट तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं ओडीआई फॉर्मेट में, सेम इसी टीम का अगेंस्ट निकाल के आ रहे हैं, परफॉर्मेंस अच्छा है, पार्ट टाइम बॉलिंग करके दे सकते हैं, लेकिन बहुत कम बॉलिंग करते हैं, लेकिन करते हैं। और जो तीन विकेट है वो सेम इमिरेट्स के ही अगेंस्ट है। हेड टू हेड में दो मैच में सत्रह रन है, आठ की औसत है। बॉलिंग में कोई विकेट मिला नहीं है। वेन्यू पे देखिएगा एक सौ छिहत्तर की औसत है भाई, वेन्यू पे एक सौ एक सौ छिहत्तर की औसत है, ठीक है। बॉलिंग से छः पारी में आठ विकेट है। टी ट्वेंटी में अगर स्टैट्स की बात की जाए तो पैंतीस की बैटिंग से औसत है, बॉलिंग से सैंतीस पारी में छियालीस विकेट है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, टीम में रखने लायक खिलाड़ी हैं। बाकी सी वी सी करना है नहीं करना है वो बाद में हम लोग देखा जाएगा। जैन निकोल लोफिल्टन की बात करते हैं, हालिया फॉर्म इनका भी बहुत अच्छा है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है टीम में, तो इनको भी रखना है। आप इनका भी डेटा देख सकते हो, ओवरऑल इंपॉर्टेंट है because batting bowling दोनों करेंगे। सोन फोची की बात करते हैं तो उतना आ, मतलब ठीक है, परफॉर्मेंस तो इन्होंने दिया है, लेकिन स्मॉल लीग में शायद आपका अपोनेंट भी ना लाए और लेना रिस्की भी हो सकता है क्योंकि बॉलिंग का कोई श्योरिटी नहीं है। ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना। ब्रांड स्कॉट्स इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और जनरली ये विकेट निकालते हैं, अच्छे विकेट टेकर नेचर के बॉलर हैं। हेड टू हेड में दो मुकाबले में एक विकेट है, वेन्यू पे दस मुकाबले में बारह विकेट है। ओवरऑल टी ट्वेंटी में साठ मुकाबले में सड़सठ विकेट है, फर्स्ट इनिंग में बत्तीस मुकाबले में उनतीस विकेट है। चेजिंग करते हुए ज़्यादा बेहतर रिकॉर्ड है, अट्ठाईस में अड़तीस विकेट है, कम से कम एक विकेट निकाल के दे सकते हैं। टेंगिनी लुम्बेनी की बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं, हालिया फॉर्म भी अच्छा है और दस मुकाबले में दस विकेट भी इनके नाम है। वेन्यू पे बता रहा हूँ टी ट्वेंटी में अट्ठाईस विकेट है, मतलब ऑन एन एवरेज एक विकेट का पॉइंट दे सकते हैं आप लोगों को। फर्स्ट इनिंग में पंद्रह में चौदह विकेट है, चेजिंग करते हुए अट्ठारह में चौदह विकेट है। बेन सिकांगो टीम में रख सकते हो फर्स्ट इनिंग के बॉल में। हेड टू हेड में देखिएगा एक मैच में एक विकेट है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, वेन्यू पे छः में सात विकेट है। ओवरऑल देखिएगा इकतीस पारी में अट्ठाईस विकेट है, तो ऑन एन एवरेज एक विकेट का ही पॉइंट मैं इनसे भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बाकी देखो फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग से तेरह में चौदह विकेट है, चेजिंग करते हुए चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, अट्ठारह में चौदह विकेट है। बाकी जो खिलाड़ी बेंच पे हैं जैसे मलान क्रूगर हो गए, अगर खेलते हैं तो आप इनका डेटा देख सकते हो। Head to head venue first inning second inning सब कुछ है। जैन फ्रेंडली खेलेंगे तो ये मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, इनफैक्ट सीबीसी वाले खिलाड़ी हैं, लेकिन फिलहाल मैंने इनको बेंच पे शो कराया है। अगर ये खेल लेते हैं तो इंपॉर्टेंट आप इनका ज़रूर ध्यान रखिएगा। आ, उसके बाद एलो हैंडर्स लोरेंस की बात करते हैं, ग्रैंड लीग वाले खिलाड़ी, स्मॉल लीग में लेने का कोई सेंस बनता नहीं है। चलो बात करते हैं दूसरी जो कि यूनाइटेड अरब इमिरेट्स की टीम रहती है। आर्यन शर्मा जो कि इनके विकेट कीपर बैटर हैं, तीस इकतीस पिछले पांच मैचों में दो अच्छी पारी हैं। बाकी पिछले मैच में तो खाता ही नहीं खुला था सेम नमीबिया के ही अगेंस्ट। बाकी हेड टू हेड वेन्यू पे कोई डेटा है ही नहीं। और टी ट्वेंटी में उनतीस की औसत है, फर्स्ट बैट करते हुए उनचास की औसत है। फर्स्ट बैट में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, चेजिंग करते हुए चाहो तो आप इनको अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन फर्स्ट बैट में आप इनको ड्रॉप मत करना। वहीं देखो बात करते हैं अलीशान सफरू की, तो रिसेंटली इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है भाई, थर्टीज़ में कंटिन्यूसली इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, काफ़ी कम लोग अपनी टीम में ट्राई करेंगे। हेड टू हेड में एक ही मैच खेले हैं तो एक मैच में वैसे भी हम लोगों को जज करना नहीं है किसी खिलाड़ी को। टी ट्वेंटी में ओवरऑल इकतीस की औसत है जो कि ठीक ठाक मानी जाती है। फर्स्ट बैट में बीस की औसत है, चेजिंग करते हुए आप अपने टीम में इनको ट्राई कर सकते हो भाई, पचास की औसत है।
मोहम्मद वसीम जो कि टीम के कैप्टन है, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, लेकिन हालिया फिलहाल इन्होंने काफ़ी कम बॉलिंग की है ओडीआई फॉर्मेट में भी। हेड टू हेड में चौवालीस के औसत है, लेकिन मैचेस सिर्फ दो हैं वेन्यू पे। दो मैच में माफ़ कीजिएगा, पहले हेड टू हेड बॉलिंग में दो मुकाबले में तीन विकेट इनके नाम है, लेकिन बॉलिंग का कोई ज़्यादा श्योरिटी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं मान के चलूँगा बॉलिंग करने चाहिए क्योंकि ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। वेन्यू पे इन्होंने बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं की है। स्टैट्स ओवरऑल देखो चालीस की औसत है टी ट्वेंटी में, और वहीं फर्स्ट बैट करते हुए इकतालीस की औसत है, चेजिंग करते हुए छत्तीस की औसत है। देखो सी वी सी करना ना करना वो बात की बात है, लेकिन अपने टीम में ज़रूर इनको लेना है। विष्णु सुकुमारन की बात करते हैं, रिसेंटली ठीक ठाक इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, हेड टू हेड वेन्यू का कोई डेटा नहीं है। ओवरऑल देखिएगा तेरह की औसत है टी ट्वेंटी में, फर्स्ट बैट करते हुए आठ की औसत है, चेजिंग में भी ज़्यादा कुछ इन्होंने किया नहीं है, लेकिन रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा है, लेकिन जो रिसेंट फॉर्म है ओडीआई का फॉर्म है। आसिफ खान की बात करते हैं तो ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना। ओवरऑल अट्ठाईस की औसत है, फर्स्ट बैट में उनतीस की औसत है, चेजिंग करते हुए सत्ताईस की औसत है, बाकी रन वगैरह सब आपके सामने लिखा ही हुआ है। राहुल चोपड़ा की बात करते हैं, बावन बत्तीस दो ठीक ठाक पारी है, बाकी टी ट्वेंटी में मात्र आठ की औसत है, वहीं फर्स्ट बैट में कभी खेले नहीं है, चेजिंग करते हुए दोनों मैच में खेले हैं जहां पे मात्र आठ की औसत है, तो इनको भी ड्रॉप ही करके चलना है। Basil Hameed important in fact CVC वाले खिलाड़ी हैं। अगर देखो यूएई की टीम कहीं ना कहीं जीतती है तो इस खिलाड़ी का बहुत बड़ा योगदान रहने वाला है, आप कहीं नोट कर लो मेरी बात, ठीक है। हेड टू हेड में पैंतालीस की औसत है, लेकिन मैचेस सिर्फ दो हैं, एक पारी में दो विकेट भी इनके नाम है, बाकी वेन्यू पे बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं है। वेन्यू जो है ना I think ये नमीबिया का वेन्यू है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, और नमीबिया के पास अपर हैंड भी है। टी ट्वेंटी में ओवरऑल उन्नीस की औसत है, बत्तीस पारी में इकतीस विकेट इनके नाम है। फर्स्ट इनिंग में देखिएगा अट्ठारह की बैटिंग से औसत है, सोलह पारी में सोलह विकेट इनके नाम है। चेजिंग में बाईस की औसत है, सोलह पारी में पंद्रह विकेट इनके नाम है। टीम में तो ज़रूर इनको रखना है, ठीक है। अली नासिर की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, इनको भी टीम में लेके चलना है, इंपॉर्टेंट है। बाकी head to head batting bowling कुछ नहीं दिखेगा। स्टैट्स टी ट्वेंटी में अट्ठारह की औसत है, पच्चीस पारी में बत्तीस विकेट है और विकेट टेकर बॉलर है। और बाकी देखिएगा फर्स्ट इनिंग में बारह में चौदह विकेट है, सोलह की बैटिंग से औसत है, एज अ बॉलर ही खेलेंगे, बॉलिंग से ज़्यादा रिकॉर्ड देख लेना। वहीं तेरह पारी में सेकंड बॉल में अट्ठारह विकेट इनके नाम है। मोहम्मद फारूक की बात करते हैं तो ठीक ठाक डिसेंट सा इनका परफॉर्मेंस है। टी ट्वेंटी में छः मुकाबले में आठ विकेट है, फर्स्ट बॉल में तीन में चार विकेट है, चेजिंग में भी तीन में चार ही विकेट है। जुनैद सिद्दीकी इनके स्ट्राइकर बॉलर हैं, रिसेंट फॉर्म लेकिन कोई अच्छा नहीं है, लेकिन फर्स्ट बॉल में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट है। टी ट्वेंटी में पचपन मुकाबले में बहत्तर विकेट है, जो कि इनकी काबिलियत को दर्शाती है। बाकी फर्स्ट इनिंग के बॉल में चौबीस में बत्तीस विकेट है, मैंने कहा ना फर्स्ट इनिंग के बॉल में इंपॉर्टेंट है। चेजिंग में भी देखो इकतीस में चालीस विकेट इनके नाम है। ओबेद रहमान की बात करते हैं, रिसेंटली कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं है। ओवरऑल चार मुकाबले में पांच विकेट इनके नाम है, फर्स्ट बॉल में तीन मुकाबले में पांच विकेट इनके नाम है। चेजिंग करते हुए मतलब सेकंड बॉल में एक पारी में बॉलिंग की है, विकेट लेस गए हैं। अगर अयान अफजल खान खेलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इनका ध्यान रखिएगा। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, बॉलिंग से ही ज़्यादा रिकॉर्ड देख लेना। बत्तीस पारी में चौंतीस विकेट इनके नाम है फर्स्ट बैट में, और बैटिंग से तो उतना इंप्रेसिव रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन बॉलिंग से देखो सत्रह पारी में तेईस विकेट इनके नाम है। सेकंड इनिंग में पंद्रह पारी में ग्यारह विकेट इनके नाम है। बाकी राहुल भाटिया ड्रॉप ही करके चलना अगर खेलते भी हैं तो।
मोहम्मद जवादुल्ला को भी उतना ज़्यादा सोचना नहीं है, देखना चाहो तो ग्रैंड लीग में देख सकते हो, ठीक है। टॉप पिक्स की बात कर लेते हैं हेड टू हेड, लेकिन देखो एक मैच दो मैच है तो फिर यहाँ पे ज़्यादा हम लोग जज नहीं कर सकते किसी खिलाड़ी को, क्योंकि अगर भाई कम से कम आठ दस मैच नहीं खेला है तो फिर दो चार मैच के बेस पे किसी भी खिलाड़ी को जज करना गलत चीज़ हो जाएगा। जो मैंने ऊपर में बताया सेम वही समरी आपके सामने लिखा हुआ है। गिराड इरास्मस दस मैच खेले हैं, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, वेन्यू पे बॉलिंग से सात पारी में ग्यारह विकेट है। जॉनथन स्मिथ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। देखो स्मॉल लीग में सेफ सीवे से Gerhard Erasmus, Jonathan Smith, Jane Nicol, Lofie Elton, Mohammad Wasim, Basil Hameed और अगर जैन फ्रेंडली खेलते हैं तो आप उनका भी नाम इस लिस्ट में इंक्लूड कर सकते हो। बाकी चलो देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बन के रेडी हो रही है। देखो दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो देखकर समझ कर यहाँ पे आ रहे होगे, तभी जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से समझ पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो वीडियो को फुल वॉच करके आइएगा। बाकी देखो मेरे चैनल पे यार मतलब वीडियो देखने तो बहुत सारे न्यू यूजर्स आते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है भाई कि अगर आप मेरी वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हो तो लाइक करना, चैनल पे जो लोग नए होंगे सब्सक्राइब करेंगे। हम लोग दिन में दो तीन वीडियो हमेशा चैनल पे डालते हैं। प्लस आप लोगों को अच्छी विनिंग करनी है तो छोटा सा काम करना है, किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक है, यहाँ पे आ जाइएगा, क्योंकि टॉस के बाद की जो फाइनल टीम है, फाइनल अपडेट है, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे पता चलने वाला है, ठीक है। चलो विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट कर लेते हैं। दुनिया जेपी कोटेज को ले जाएगी, मैं आर्यन शर्मा को ले जा रहा हूँ। वीडियो आप लोग देखे होंगे, बखूबी जान रहे होंगे क्यों ले रहा हूँ, वीडियो देखे होंगे तभी समझ रहे होंगे, ठीक है। बाकी कोटजे का विकल्प है, अगर चाहो तो आप जा सकते हो। मेरा मानना है कि नमीबिया की टीम स्ट्रांग है वैसे, तो कोटेज के साथ जाना बुरा विकल्प नहीं होगा। देखो बैटिंग से जॉनथन स्मिथ जो कि एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी है, इंपॉर्टेंट है। बाकी वसीम मोहम्मद को लेके जा रहा हूँ, बॉलिंग का कोई श्योरिटी वैसे दोनों का ही नहीं है क्योंकि टी ट्वेंटी I format है, लेकिन फिर भी मैं तो पॉजिटिव सोचूंगा। जब अपने टीम में मैं खिलाड़ी लेके चल रहा हूँ तो मैं सोचूंगा कि बॉलिंग करने चाहिए। तो फिलहाल देखो मैं दोनों को टीम में लेके चल रहा हूँ। अलीशान सफरू का विकल्प है, रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और हो सकता है मैं अपने टीम में अगर एज अ बैटर ही लेना है तो दुनिया तो इनको ले ही जाएगी, और अगर इनमें से कोई एक फ्लॉप हो जाता है, सफरू हिट हो जाते हैं, तो इनको काफ़ी कम लोग टीम में ट्राई करेंगे, तो ये एज अ डिफरेंशियल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लॉजिकल चीज़ें समझा रहा हूँ जो कि आप लोगों को इस प्रकार कोई नहीं समझाएगा। डेटा वीडियो में दिखाया है, अगर मैं चाहता तो आपको सिर्फ टीम बना के बता सकता था, लेकिन आप लोगों के लिए इतनी मेहनत होती है तो बस आपको वीडियो देखना है आराम से। तो आराम से चीज़ें पहले देख कर समझ कर आओ तो टीम बताऊंगा तो अच्छे से समझ भी पाओगे। देखो ऑलराउंडर से मरवे इरास्मस, बासिल हमीद भी स्कोर जो कि एक बॉलिंग खिलाड़ी है, ठीक है, भले ऑलराउंडर सेक्शन में दिए गए हैं, ये एक बॉलर खिलाड़ी हैं, बैटिंग से ज़्यादा उम्मीद मत करना, लेकिन बॉलिंग से अच्छे खिलाड़ी हैं। जे निकोल लोफी इल्टन को लेके चल रहा हूँ। बाकी देखो अयान अफजल खान का विकल्प है, इनको मैं टीम में या तो इनको लेना पड़ेगा। लेना कैसे पड़ेगा, अगर मैंने कहा कि स्मिथ और वसीम मोहम्मद, ये तो टॉस के बाद ही पता चलेगा नंबर्स ऑफ बॉलर्स देख के कि बॉलिंग करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए तो मैं दोनों को लेके चल रहा हूँ, लेकिन इनको मैं ले सकता हूँ अयान अफजल खान को, क्योंकि अगर प्रॉपर ऑलराउंडर के तहत खेलेंगे, अगर देखो नंबर्स ऑफ बॉलर्स पाँच पाँच दोनों टीमों की तरफ से खेल रहे हैं ना, तो हो सकता है मैं फिर यहाँ पे किसी एक को ड्रॉप कर दूं, ठीक है, क्योंकि प्रॉपर बॉलिंग अगर नहीं करेंगे तो विकेट शायद ना मिले।
मतलब बॉलिंग नहीं करेंगे तो विकेट नहीं मिलेगा, तो इस वजह से थोड़ा सा ये डिसीजन रहेगा। बाकी जैन फ्रैनलिक अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाले हैं। उसके बाद देखो बॉलिंग सेक्शन से बात कर लेते हैं तो अली नसीर जो कि बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, बहुत अच्छी नहीं लेकिन हाँ ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। जुनैद सिद्दीकी फर्स्ट इनिंग के बॉल में, अदरवाइज मैं इनको ड्रॉप कर सकता हूँ। बाकी शिकागो और टी लुम्बनी भी फर्स्ट इनिंग के बॉल में, तो अब देखो फर्स्ट इनिंग में बॉल तो कोई एक ही टीम करेगी, तो हो सकता है इन तीनों में से किसी एक को मैं ड्रॉप करके यहाँ पे फिर अयान अफजल खान या फिर फ्रैनलिक खेलेंगे तो इनको टीम में ले सकता हूँ। फिर अलीशान सफरू को भी कहीं ना कहीं से मैं चाहूँगा अपने टीम में सिचुएशन बनेगा ऐसा तो ट्राई करूँगा। कौन से इनिंग में अच्छा रिकॉर्ड है, वीडियो जो लोग देखे होंगे मालूम होगा। तो ये सब थोड़ा जो स्टैट्स डेटा है आप लोगों को टॉस के बाद ही पता चल पाएगा। देखो मरवे इरास्मस को मैं सेफ्टी पर्पज से अपना कैप्टन बनाऊंगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। वाइस कैप्टनसी की बात की जाए और जॉनथन स्मिथ if bowling करते हैं मैं अपनी टीम में इनको वीसी कर सकता हूँ। बासिल हमीद का बहुत बेहतरीन विकल्प है, जे निकोल लॉफिल्टन का विकल्प है और मैं मान के चल रहा हूँ नामीबिया की टीम विन करेगी, तो फिलहाल मैं अपनी टीम में वीसी इन्हीं को करके चल रहा हूँ। जहाँ पे फिलहाल के लिए तो यही मेरी टीम है, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम तो टॉस के बाद आप लोगों को telegram पे ही पता चल पाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आ जाना। बाकी हाँ, अगर आप लोग भी अच्छा विनिंग करना चाहते हो ना, तो कहाँ आप लोगों को इन्वेस्ट करना है, एक है Choice 11 की एप्लीकेशन, एक है Boom11 की एप्लीकेशन, दोनों का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बहुत अच्छी विनिंग होती है भाई, No Tds No Gst, मतलब जितना आप विन करोगे आपको उतना विड्रॉल मिलेगा। तो बहुत अच्छी ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, बहुत सारी जनता अपनी खेलती है, तो अगर आप भी खेलना चाहते हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर telegram पे आना तो लिंक वहाँ भी मिल जाएगा। बाकी उम्मीद है वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करेंगे, all notification bell icon press करेंगे। बाकी भाई 90% लोग तो सिर्फ वीडियो देखकर चल जाते हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जितने भी और मैचेज हैं हम लोग कवर करें। और आपको इसी आवाज़ में और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगर अच्छी वीडियो के साथ, अच्छा सा कमेंट भी कीजिएगा। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।